परिचय पंसारी साइना की मां को सामान और उसका 248 रुपए का बिल देता है साइना की मां जल्दी से बिल का जोड़ करती है और पंसारी को 300 रुपए दे देती है पंसारी तुरंद ही उन्हें 52 रुपए वापस कर देता है साइना को आश्चरे होता है कि आखिर बड़े लोग बड़ी संख्याओं का जोड़ वा घटा इतनी जल्दी कैसे कर लेते हैं बच्चो इस अध्याय में आप दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना जानेंगे आओ सीखें दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुभ बनाकर तता हासिल लगाकर जोड़ना एक अंक वाली संख्याओं का जोड़ आओ एक अंक वाली संख्या के जोड़ से प्रारंब करते हैं 5 जमा 7 पराबर 12 होता है मीता के पास 7 चौकलेट है वो 7 चौकलेट और खरीद लेती है अब उसके पास कुल कितनी चौकलेट्स है 7 जमा 7 बराबर 14 जी हाँ, मीता के पास अब 14 चौकलेट है माधव के पास 8 शर्ट है उसके चाचा उसे 2 शर्ट और दे देते है अब उसके पास कुल कितनी शर्ट है 8 जमा 2 बराबर 10 जी हाँ, माधव के पास कुल 10 शर्ट है दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समों बना कर या बिना बनाए उन्हें जोड़ना 10 से लेकर 99 तक के बीच की सभी संख्याओं दो अंकों वाली संख्याओं कहलाती है आओ, अब दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ते हैं दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने के क्रम में हम पहले एकाई के स्थान वाले अंक को और उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को जोड़ते हैं आव दो अंकों वाली संख्याओं के जोड़ को ठीक से समझने के लिए संख्या 14 तथा संख्या 23 को जोड़ते हैं। इकाई के अंक वाले स्थान पर 4 तथा 3 अंक हैं, 4 जमाद 3 बराबर 7. दहाई के अंक वाले स्थान पर 1 तथा 2 अंक हैं, 1 जमाद 2 बराबर 3. इसलिए 14 जमाद 23 बराबर है 37 के. हम दो अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर भी जोड़ सकते हैं आओ देखें कैसे 16 जमा 22 कितने होते हैं जी हाँ 16 को 10 जमा 6 भी लिखा जा सकता है 22 को 20 जमा 2 भी लिखा जा सकता है अता 6 जमा 2 बराबर 8 है 10 जमा 20 बराबर 30 है और 30 जमा 8 बराबर 38 है इस प्रकार 16 जमा 22 बराबर 38 हुआ हासिल लगा कर दो अंकों वाली संख्याओं का जोड़ दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने की दूसरी विधी हासिल विधी है आओ इसे एक उधारन की सहायता से समझते हैं 29 जमा 44 कितने होते हैं इकाई के अंक वाले स्थान पर 9 तथा 4 अंक हैं 9 जमा 4 बराबर 13 हैं इकाई के स्थान पर 3 अंक लिखते हैं और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं दहाई के स्थान के लिए कुलंक एक दो तथा चार है अतहा एक जमाद दो जमाद चार बराबर साथ है इस प्रकार उन्तीस जमाद चवालीस बराबर तिहत्तर हुआ तीन अंकों वाली संख्याओं का जोड सौ से नौ सो निन्यानवे तक की संख्याएं तीन अंक वाली संख्याएं कहलाती हैं दो तीन अंक वाली संख्याओं को जोडने के क्रम में हम पहले इकाई के स्थान वाले अंक को जोडते हैं उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को और अंत में सैकड़े के स्थान वाले अंक को जोडते हैं। आओ तीन अंक वाली संख्याओं के जोड को ठीक से समझने के लिए हम संख्या 143 वा 254 को जोडते हैं। इकाई के स्थान पर तीन तथा चार अंक हैं। तीन जमा चार बराबर साथ होता है। दहाई के स्थान पर चार तथा पांच अंक हैं। चार जमा पांच बराबर नौ होता है। सहकड़े के स्थान पर एक तथा दो अंख हैं. एक जमा दो बराबर तीन होता है. इस प्रकार 143 जमा दूसो चववन बराबर 397 है. हाओ हासिल की सहयता से दो तीन अंखो वाली संख्याओं को जोड़ना सीखते हैं. 423 जमा 287 कितने होते हैं? एक आई के स्थान पर तीन तथा साथ अंख हैं. तीन जमा साथ बराबर 10 होता है. एक आई के स्थान पर शूने लिखते हैं और एक अंख को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं. दहाई के स्थान पर एक, दो तथा आठ अंख हैं. एक जमा दो जमा आठ बराबर 11 प्राप्त होता है. दहाई के स्थान पर एक लिखते हैं और एक अंख को सहकड़े के स्थान पर ले जाते हैं. सहकड़े के स्थान पर एक, चार तथा दो अंख हैं. एक जमा चार जमा दो बराबर 7 होता है. इस प्रकार चार सो तेईस जमा दो सो सकतासी बराबर 710 है. एक अंख वाली संख्याओं को घटाना. आओ, अब घटाने की ओर बढ़ते हैं. हम एक अंख वाली संख्याओं के घटाने से प्रारंब करते हैं. रजद भूका है. उसकी मा उसे चार चपातियां देती हैं. वो तीन खा लेता है. अब कुल कितनी चपातियां बच्टी हैं? आईए देखें. तीन को चार से घटा करने पर एक प्राप्थ होता है. अताहा रजद के पास एक चपाति बच्टी है. प्रिया की मा उसके लिए गनित की बारा नोटबुक लाईं. उन में से वो साथ प्रयोग कर चुकी है. अब कुल कितनी नोटबुक और बच्टी हैं? आईए देखें. साथ को बारा से खटा करने पर पांच प्राप्थ होता ह अताहा प्रिया के पास पांच नोटबुक बच्टी हैं. दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समुह बना कर या बिना बनाए उन्हें घटाना. आओ अब हम दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना सीखते हैं. पच्चिस घटा पारा कितने होते हैं? पहले हम एकाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं आईए देखें दो को पांच से घटा करने पर तीन प्राप्त होता है इसके बाद दाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं एक को दो से घटा करने पर एक प्राप्त होता है इस प्रकार से 25 घटा 12 बराबर तेरा प्राप्त होगा 34 घटा 9 कितने होते हैं संख्या 34 में 3 दहाई वा 4 इकाई है और हम इसमें से 9 इकाई घटाना चाहते हैं क्योंकि 4 इकाई में से 9 इकाई नहीं घटाई जा सकती है इसलिए हम एक दहाई को 10 इकाई में परिवर्थित कर देते हैं अब हमारे पास 2 दहाई तथा 14 इकाई हैं हम 14 इकाई से 9 इकाई घटा सकते हैं अताहँ अब हमारे पास 5 इकाई और 2 दहाई शेश बचते हैं इस तरह से 34 घटा 9, 25 प्राप्त होता है 54 घटा 18 कितने होते हैं चलिए देखते हैं संख्या 54 में से 5 दहाई और 4 इकाई हैं हम 8 इकाई घटाना चाहते हैं हम 1 दहाई को 10 इकाई में परिवर्तित कर लेते हैं अब हमारे पास 14 इकाई और 4 दहाई हैं हम 14 इकाई में से 8 इकाई घटाते हैं हमारे पास 6 इकाई बशती हैं अब हम 4 दहाई में से 1 दहाई हटाते हैं तो हमारे पास 3 दहाई बशती हैं इस परकार 54 घटा 18 बराबर 36 प्राप्द होता है रिन दे कर और बिना दिये दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ अब हम रिन की सहायता से दो अंकों वाली संख्याओं को घटाते हैं। 65 घटा 27 कितने होते हैं क्यूंकि 5 अंक 7 से कम है। इसलिए दहाई के स्थान वाली संख्या से एक अंक रिन लेते हैं जिससे अंक 5 अब 15 बन जाता है जो की 7 से बड़ा है। अता 15 घटा 7 बराबर 8 प्राप्त होता है। क्यूंकि दहाई के स्थान का 6 अंक, इकाई के स्थान के 5 अंक को एक रिन देता है। इसलिए अब वो 5 हो जाता है। 5 घटा 2 बराबर 3 प्राप्त होता है। अताह 65 घटा 27 बराबर 38 प्राप्त होता है। अनुच की मा ने उसे 50 रुपए दिये। उसने क्रिसमस के उस सफ़ पर 36 रुपए खर्च कर दिये। अब उसके पास कितने रुपए बजे हैं। उत्तर पाने के लिए हम 50 में से 36 घटाते हैं। शुन्ने अंक 6 से छोटा है। वो 5 अंक से एक रिन लेता है और 10 हो जाता है। 10 घटा 6 बराबर 4 प्राप्त होता है। 5 अंक एक अंक रिन देकर 4 हो जाता है। अतह 4 घटा 3 बराबर 1 प्राप्त होगा। अर्थात 50 घटा 36 बराबर 14 प्राप्त होता है। अनुच के पास अब 14 रुपे 6 बजे हैं। रिन देकर और बिना दिये तीन अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ अब तीन अंक वाली संख्याओं को घटाते हैं। 364 घटा 241 कितने होते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले चार में से एक घटाते हैं। जिससे तीन प्राप्त होता है। फिर छै में से चार घटाने पर दू और फिर तीन में से दू घटाने पर एक प्राप्त होता है। अता, 364 में से 241 घटाने पर हमें 123 प्राप्त होता है। 754 घटा 227 कितने होते हैं? चलिए देखते हैं, 4 अंग 5 से रिन लेकर 14 हो जाता है। अता, 14 में से 7 घटाने पर 7 मिलता है। अब 5 अंग 1 अंग रिन देकर 4 हो जाता है। अता, 4 घटा 2 परापर 2 प्राप्त होगा। और 7 में से 2 घटाने पर 5 प्राप्त होता है। इसलिए 754 में से 227 घटाने पर हमें 527 प्राप्त होगा। हमने क्या चर्चा की? हम 2 और 3 अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तथा हासिल की सहायता से जोड सकते हैं। हम 2 और 3 अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तथा रिन की सहायता से घटा सकते हैं।